आज जो टॉपिक हम शुरू करने जा रहे हैं वो है हमारे पास डमी वेरियेबल बहुत इंटरस्टेंग और बहुत आसान टॉपिक है देखें सबसे पहले समझते हैं कि डमी वेरियेबल होता क्या है एक डिपने पास एक मोडल है जिसमें मै एस्यूम कर रहा हूं डिपेंडेंडेंट वेरियेबल हमारे पास है इंकम और यह अज पिञेंड कर रहे है बीटावन अब कम में क्वाटितेटिव वेरियेबल है यह हमारे पास एक model है income dependent variable है age और experience independent variable है अब income एक quantitative variable है number से ही estimate हो सकता है age भी quantitative है number से estimate हो सकती है और experience भी quantitative हम नहीं है आपर इसको quantitative consider किया जो कि number of years में हम इसको represent कर रहा है तो तीनों variable quantitative है इसका मतलब है हम quantitative यानि वो variable जिनकी true representation number से होती है हम उनका relationship मालूम करना चाहरे है और हम देखना चाहरे है कि age का income से क्या relationship है और experience का income से क्या relationship है तो इस तरह की regression तो हम रहन बहुत सारे soft phase में करते ही रहते हैं कि quantitative variables लिए और quantitative variables को किसी को dependent बनाया किसी को independent बनाया और आपने regression run कर ली बीटा को efficient आ रहे हैं लेकिन कभी होता ऐसा है कि हमें किसी qualitative aspect को cover करना होता है for example जेंडर अब जेंडर कोई quantitative चीज नहीं है जेंडर एक qualitative aspect है और मैं अपने इस model में इस qualitative aspect को शामिल करना चाहरा हूँ तो जब किसी भी regression क्योंकि regression एक quantitative टेकनीक है तो quantitative variables में इस्तेमाल होगा और जब उस quantitative टेकनीक में अगर मैं कोई qualitative aspect शामिल करना चाहरा हूँ तो मैं बगहर quantify कि यह शामिल नहीं कर सकता इसका मतलब है पहले मुझे इस qualitative aspect को अगर इस regression में शामिल करना है तो पहले इसको quantify करना पड़ेगा जब quantify करेंगे उसके बाद पर हम इसको इसके में इसमाल कर सकते हैं अच्छा quantify करने से पहले जो भी aspect आप शामिल करना चाहरे हैं जो भी aspect आप शामिल करना चाह रहे हैं qualitative aspect उसकी कुछ ना कुछ categories होंगी जैसे जेंडर की दो main categories आपको मिल जाएंगी male और female I repeat कि हमारे पास एक quantitative regression है quantitative variables हैं हमें उस regression में qualitative aspect को शामिल करना है हम qualitative aspect को उस वक तक शामिल नहीं कर सकते जब तक हमारे पास उसका हम quantify ना कर ले quantify करने से पहले हमने देखा इसकी category कितनी हमारे पास कितनी नज़र हैं दो category नज़र हैं तो हमें quantify करने का तरीका क्या होगा कि जितनी भी categories हैं हम एक वक्त में किसी एक को कह देंगे one और अगर कोई respondent उस वक्त one है तो यकीना फीमेल मेल है तो नहीं होगा तो आपने इस की जिए का क्या कर दिया zero फिर अगर कोई दूसर respondent है जानि उसकी income age और experience कोई दूसर respondent है वो अगर female है तो यहां zero आ जाएगा यहां one आ जाएगा इसी तरह यहां one आ जाएगा यहां यह दो variable सयार होते जा रहे हैं जहां जहां फीमेल मौजूद है वहां female का one रख दिया जहां male मौजूद है वहां male का one रख दिया अब जेंडर एक qualitative aspect है उस qualitative aspect की दो categories है हमने क्या काम किया कि जो category जब मौजूद है तो उसको कह दिया one और दूसरी category खुद बखुर क्या बन गई zero यह हमने variables generate होना शुरूब गए देखें यह पूरा इसी तरह one zero zero one इसी तरह zero one one zero यह variable generate हो गया यह जो variable है ऐसा qualitative variable जिसको आप quantify करें ऐसा qualitative variable जिसको आप quantify करें और quantify करने की limit क्या हो zero or one यानि binary quantify होना चाहिए और binary भी zero or one से तो ऐसा qualitative variable जिसको zero लो और 1 से quantify किया जाए ये कहलाता है आपके पास dummy variable ऐसा qualitative variable जिसको quantify किया जाता है zero और 1 से वो कहलाता है आपके पास क्या dummy variable अब सवाल ही पैदा होता है कि इस dummy variable को अपने इस regression में कैसे शामिल करें देखें इस वक्त जो हमारे पास model है income का age का और experience का अच्छा अब यहां पर कर करना है देखें इस वक्त जो model था यह इसमें male respondent भी शामिल थे female respondent भी शामिल थे तो यह जो बीटास की values आएंगी कि age increase की वजह से income में कितना effect आ रहा है experience की वैसे income में कितना effect आ रहा है याद रखेंगा यह male और female दोनों का average हो कर रहा है क्योंकि हमने यहां पर कोई ऐसी discrimination रखी नहीं कि male अगर होगा तो क्या effect होगा age का और experience का और female होगा तो क्या होगा क्योंकि यह model में हमने gender के effect को शामिल हैं अब हम एक ऐसा model बना रहे हैं जिसमें हम इस gender के effect को शामिल करेंगा अब जेंडर के effect को शामिल करने के लिए जेंडर नहीं लिखना है जेंडर की दो categories हैं male और female तो याद रखिए का जितनी भी डंबी की categories हैं दो हैं तो यहां पर n-1 कंसिडर करेंगे जैसे 2 है तो 2-1 1 कोई एक कंसिडर किया जाएगा अब जैसे यहां पर दो केटेगरीज है मेल और फीमिल तो यहां पर आप कोई एक केटेगरी कंसिडर कर सकते हैं और वो हम यहां पर शामिल कर लेते हैं एज्यूम बीटा 3 मेल प्लस एरा टाउं अब यहां पर एक बाच्ची तरीकर रिजएन में है वन तो इसका मतलब जब इस equation को interpret करेंगे male की जगा वन रखें तो उस वक्त यही model male का बन जाएगा और जब male की जगा zero रखेंगे तो यही model female का बन जाएगा आप देख सकते हैं जब male को zero रखों तो यह zero हो जाएगा यह पूरा खतम सिर्फ यह हिस्सा बिल्कुल इसके similar है लेकिन पहले और इसकी interpretation में बड़ा फरक है पहले क्योंके gender शामिल ही नहीं था तो यह model दोनों का था अब male का होना मेल का मौझूद होना model को male को represent कर रहा है और male का मौझूद ना होना model को किसको represent कर रहा है कि वह female को represent कर रहा है अच्छा अब interpretation की बात करते हैं for example जैसे income यह मैं करते हूँ 10 प्लस 2 एज प्लस 3 एक्सपीरियंस प्लस अब यहां पर important चीज़ आ गई फाइव मेल प्लस है अब तो estimate हो गया बैर नहीं है अब अगर आप से का जाए कि एज आपके पास है 20, 30 और experience आपके पास है 10 तो मुझे male और female की income calculate करके दिखा दे बहुत ही असान है जगर आप age और same age और experience की male और female की income तो age रखें 30, 32 से multiply होगा 60, 10 यहां रखें 10, 3 से multiply होगा 30, 60 और 30, 60 और 30, 90 और 10, 100 अगर यहां 1 रखूँ तो 5 इंटू 1, 5 इसका मतलब 100 और यह 5 एड हो जाएगा तो यह बनेगा तो male की income, income अगर male निकालूँगा तो मेरे पास क्या बना? 105 और यही वैल्यू से, same age और same experience से अगर female की income निकालूँगा तो देखें का female की income आपके पास आएगी, यह 0 हो जाएगा, यह 0, यहां पर वोई 30, यहां पर वोई 60, 60, 30, 90, 10, 100 तो आपके पास आगया 10 तो यह आपके पास age 30 experience 10 years का अगर हो तो male की income आ रही है कितनी 105, female की income आ यही difference आपको यह coefficient दिखा रहा होगा, इसका मतलब है dummy variable का जो coefficient होता है, वो normal अंदाज में interpret नहीं होता, जैसे हम यहां कहरें age increase by one unit, income increase by two unit, experience increase by one unit, income increase by three unit, लेकिन वो क्योंकि एक dummy variable है तो उसकी interpretation increase by one unit से नहीं होगी, dummy variable का जो भी coefficient होगा, वो basically difference बता रहा होगा, दूसरी category से, कि दूसरी category की income, यानि female की जो भी income है, वो five unit कम है, किसके मकाबले में male के, क्योंकि यहाँ plus का sign है, तो हम कहरें male की income five unit ज्यादा है, जब एक तरफ हम कहरें male की income five unit ज्यादा है, तो खुद बखो दूसरी तरफ कहरें female की income five unit कम है, same model को, same model को, अगर कोई कहें के, नहीं है, अब हमने continue क्या करना था, कि हमें dummy variable किसको place करना था, female को place करना था, तो for example, अगर हम female की डवी बनाते हैं, तो हमारे पास यह male की जगा लिखेगा female, और जब हम उसको estimate करेंगे, तो हमारे पास जो values आएंगी, वह आएगी, आपके पास fifteen plus two age plus three experience minus five f, अब अगर आप रखें 30, और experience रखें 10, तो अगर अब age 30 और experience 10 रखेंगे, जैसे age 30 रखा 60, 10, 90, 90 और 15, 105, क्योंकि यहाँ पर zero आ जाएगा male में तो यह इसा खतम हो जाएगा, तो इस model से भी अगर मैं income male की निकालूं तो मेरे पास answer निकलेगा कितना 105, और income अगर female की निकालूं तो हमारे पास answer निकलेगा 100, अब जाहिर सी बात है क्योंकि model वो ही है, data वो ही है, तो ऐसा possible नहीं है, कि same data में सिर्फ dummy variable को change कर दिया थे, तो answer बदल जाए, जैसे पुराना वाला model यह बता रहा था, कि male की income five unit press assign बता रहा है, ज्यादा है, तो उसी model में अगर dummy आप female की इस्तेमाल करे रहा है, वो ही five का difference हा रहा है, और यह sign बता रहा है, कि इसकी income male के मकाबले में कम है, और इसकी income female के मकाबले में ज्यादा है, उमीद है, यह basic concept dummy variable का आपको पसंद आया होगा, इंशालला next video में, हम dummy variable के मजीद types, slope dummy and intercepts, dummy को discuss करेंगे, अगर यह video आपको पसंद आया है, तो इस video को like करें, share करें, subscribe करें और bell icon पे जरूर क्लिक करें, thank you